आज मैं बनाने वाली हूँ हरी मटर की दाल, जो ठंडी के सीज़न में अक्सर हरा मटर जो मिलता है उसी की दाल बनाने वाली हूँ। तो आइए हम बनाते हैं हरी मटर की दाल। तो सबसे पहले मुझे मटर को उबालना है। ऐसे तो हरी मटर की दाल बिना उबाले भी बनाया जाता है, लेकिन मैं इसे उबाल कर बनाती हूँ। तो इसके लिए मैंने एक कटोरी मटर लिया है और इसमें लगभग मैं एक गिलास पानी ली हूँ और इसके साथ में तीन टमाटर डाल रही हूँ उबालने के लिए और दो लहसुन के गट्टे। अब मैं इसे ढक दे रही हूँ ताकि ये जल्दी हो जाए। तो ऐसे तो हरा मटर बहुत जल्दी ही पक जाता है। तो ये मटर जो है वो हो चुका है। तो अब मैं गैस को बंद कर देंगे और टमाटर और लहसुन को निकाल लेंगे अलग से, क्योंकि लहसुन और टमाटर का अलग से हम पीसना है, एक साथ नहीं पीसेंगे। और हरे मटर को भी पानी से छान लेंगे हम। तो मैंने मटर को भी छान लिया है पानी से। तो टमाटर जो है वो ठंडा हो चुका है, तो मैं इसे बीच से काट लेंगे ताकि पीसने में बहुत आसानी हो। और लहसुन को भी छील लेंगे। ऐसे उबाला हुआ लहसुन को छीलने में थोड़ी दिक्कत होती है, लेकिन और करीब नौ से दस काली मिर्च डाल देंगे। तो मैं अब इसे पीस ले रही हूँ। तो मैंने एक मसाला तैयार कर लिया है लहसुन लहसुन और टमाटर और काली मिर्च की। अब मैं इसमें हरे मटर को डालूँगी क्योंकि हरा मटर जो है वो ठंडा हो चुका है। तो ये उबाला हुआ मटर है, इसे पीसने में थोड़ी दिक्कत होता है, पकड़ने लगता है। तो मैं इसमें हल्का सा पानी डाल के इसे पीसेंगे। और ऐसे भी हमें दाल बनाना है तो इसलिए मैं इसे पानी डाल के पीस ले रही हूँ। तो ये मटर भी मैंने पीस लिया है। तो अब मैं चलते हैं हम लोग हरे मटर की दाल बनाने। तो कढ़ाई जो है वो गर्म हो चुका है, तो इसमें मैं तेल डाल रही हूँ। लगभग तीन में तेज़पत्ता डालेंगे और एक चम्मच में इसमें जीरा डाल रही हूँ। जब तक जीरा का कलर चेंज होगा तब इसमें हम प्याज डालेंगे। प्याज मैंने बारीक काटा है, प्याज का भी कलर चेंज हो चुका है। तो अब इसमें मैं सूखे मसाले डालेंगे। तो एक चम्मच मैंने धनिया डाला है, धनिया पाउडर। एक चम्मच मैंने जीरा पाउडर डाला है और मैं एक से डेढ़ चम्मच में हल्दी डाल रही हूँ। अब मैं इसमें नमक डालूँगी। अब मैं इसमें सूखा मिर्च डाल रही हूँ। इसमें मैंने हरी मिर्च का इस्तेमाल नहीं किया है। अब मैं इसमें पिसा हुआ मसाला यानी कि टमाटर डाल रही हूँ। टमाटर और लहसुन का मैं मसाले के साथ ही डाल दे रही हूँ क्योंकि वो पाउडर था वो जल जाता है, इसलिए मैं इसमें टमाटर एक साथ ही मैं इसके साथ ही भून रही हूँ। तो टमाटर भी हो चुका है। तो अब मैं इसमें ये पिसा हुआ हरा मटर डालूँगी। थोड़ी देर इसे मसाले के साथ चलाएंगे।
तो ये अब हो चुका। अब इसमें हम पानी डालेंगे। आपको जितना मोटा या पतला रखना है उस हिसाब से आप पानी डालेंगे। तो मुझे मटर की दाल थोड़ी गाढ़ी ही पसंद है, इसलिए मैं इसमें ज़्यादा पानी नहीं डाल रही हूँ। तो इसे हम गाढ़ा ही रहने देंगे। ये उबाल आने पे और भी ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा। तो मैं इसे थोड़ा उबा, उबलने के लिए थोड़ी देर हमें छोड़ना होगा। तो ये देखिए ये उबलने लगा है, लेकिन इसे थोड़ी देर और पकाना है। ये अब हो चुका है। ये ठंडा होने पे थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा, उस हिसाब से आप पानी डालिएगा। तो अब मैंने गैस को बंद कर दिया। इसके ऊपर मैं धनिया पत्ता डाल रही हूँ क्योंकि ये मटर का दाल अब तैयार हो चुका है। मैं इसके ऊपर से डालने के लिए मैं दो से तीन चम्मच लगभग घी डाल रही हूँ एक दूसरे पैन में। अब मैं उसमें एक चम्मच में जीरा डालेंगे। जीरा के कलर चेंज होने पे मैं इसमें काश्मीरी मिर्च कलर के लिए इस्तेमाल कर रही हूँ। काश्मीरी मिर्च डालूँगी मैं जब जीरा का कलर चेंज हो जाएगा तो। अब मैं इसे रख दे रही हूँ। दाल को मैंने किसी दूसरे बर्तन में निकाल लिया है, तो मुझे अब इसके ऊपर डालना है जीरा और घी का छौंक दे रही हूँ मैं। तो ये हरी मटर।